नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हरित क्रांति के बारे में जानेंगे तथा साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि इसके कौन से सकारात्मक प्रभाव पड़े तथा इसके कैसे नकारात्मक प्रभाव पड़े। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। जब हम बात करते हैं हरित क्रांति की, तो इसके जन्मदाता नॉर्मन बोरलॉग को माना जाता है, जिन्होंने 1960 के दशक में हरित क्रांति की शुरुआत करी, इसलिए इन्हें फादर ऑफ green revolution के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने उच्च उपज देने वाली बीज की किस्म को विकसित किया तथा जिससे फसल में क्या हुआ, बहुत ही ज़्यादा उपज होने लगी, जिससे बाद में इनको नोबेल शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। हरित क्रांति के उद्देश्य क्या थे, पहले इसको समझते हैं। तो देखो, हरित क्रांति के दो उद्देश्य थे, एक कम समय अवधि वाले उद्देश्य और एक लंबी समय अवधि वाले उद्देश्य। कम समय अवधि वाले उद्देश्य जिन्हें लघु अवधि के लिए जाना जाता है, वो थी पंचवर्षीय योजना, जिसमें भूखमरी को समाप्त करना और कई अन्य योजनाएं शामिल थी। जबकि लंबी अवधि की हम बात करें तो इसके उद्देश्य था ग्रामीण विकास, यानी गांव का विकास करना, उद्योगों का विकास करना, कृषि को आधुनिक बनाना तथा जो हमारा बुनियादी ढांचा है उसको आगे बढ़ाना और बुनियादी ढांचे को अच्छा करना, जिससे ताकि देश का विकास हो सके। जिसमें कच्चे माल की आपूर्ति पे भी ध्यान देना, कच्चे माल को लाना कहाँ से है, कैसे उसको मैनेज करना है, ये सारी चीज़ें इस यो, योजना के क्या थे, उद्देश्य थे। और इसके अलावा इसका जो सबसे बड़ा उद्देश्य माना जाता है वो है रोजगार। ठीक है, इससे लोगों को रोजगार देना भी था, क्योंकि उस समय भारत में बड़ी मात्रा में बेरोजगारी थी। तो कृषि और औद्योगिक दोनों क्षेत्रों का विकास करके लोगों को रोजगार देना इसका उद्देश्य था। इसके अलावा वैज्ञानिक अध्ययन, इसका क्या है कि उस समय पौधों को उत्पादन करने में, मतलब कि जो पौधे थी उसके पौधे को आजा फसल को ज़्यादा आगे बढ़ाना, फसल की गुणवत्ता को अच्छा करना, तो ठीक है। और तो इसके अलावा जो पौधे ख़राब हो जाते हैं उसका कारण जानना, जलवायु को जानना, ये सारे यानी वैज्ञानिक अध्ययन भी इसमें शामिल थे। इसके अलावा कृषि का वैश्वीकरण करना भी इसका एक उद्देश्य था। अब बात करते हैं हरित क्रांति के सकारात्मक प्रभावों की। तो जब हम हरित क्रांति के सकारात्मक प्रभाव बोलते हैं तो इसमें सबसे पहले आता है फसल उत्पादन में वृद्धि। ठीक है, 1978 से उन्नीस में 131 मिलियन टन अनाज का उत्पादन हुआ था, जो भारत और विश्व के सबसे बड़े कृषि उत्पादक के देश के रूप में स्थापित हो गया था। यानी इतने उत्पादन से भारत सबसे बड़ा कृषि देश के रूप में जाने जाने लगा था। इसके अलावा खाद्य आयात, खाद्य आयात क्या कि जो हम खाने को खरीदते थे दूसरे देशों से, उसमें कमी आ गई। अब हम खुद ही उत्पादन करने लगे और यहाँ तक कि इतना उत्पादन करें कि हम दूसरे देशों को क्या करने लगे, बेचने लगे। ठीक है, इसके अलावा किसानों को लाभ, इसका एक उद्देश्य ये भी था किसानों को लाभ पहुँचाना। ठीक है, और अगला उद्योग का विकास करना, जितनी भी कंपनियां थी उसका विकास करना भी इसका उद्देश्य माना जाता है। हरित क्रांति में बड़े पैमाने पर कृषि का मशीनीकरण को बढ़ावा मिला, जैसे ट्रैक्टर, Harvest machine, thresher machine, combine, diesel engine, ये सारे मशीन और मोटर पंपिंग, इन सारे मशीनों का मशीनी मतलब कृषि का मशीनीकरण किया गया और कृषि को बढ़ावा दिया गया, जिससे हम आधुनिक खेती कर सकें और कृषि के साथ साथ उद्योगों का भी हम विकास कर सकें। ये यहाँ का मतलब कृषि हरित क्रांति का सकारात्मक प्रभाव के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा इससे किसानों को बड़ी मात्रा में लाभ हुआ था, जिससे किसानों की आय भी बढ़ गई थी। अब इसके अलावा रासायनिक जितने भी उर्वरक थे, कीटनाशक थे, खरपतवार थे, इन सब की मांग भी काफ़ी बढ़ गई थी, ठीक है। इसलिए कृषि आधारित उद्योग के अलावा पहचाने जाने वाले अन्य कई उद्योग, जैसे कच्चा माल जहाँ से हम लाते थे, तो इन सबको भी, इन सब का जुगाड़ करके रोज़गार को बढ़ाना, बहुफसलीकरण और उर्वरकों के प्रयोग के कारण क्या हुआ था, जो श्रम बल के मांग में उल्लेखनीय वृद्धि हुई थी। मतलब क्या हुआ था, इतना खेती होने लगा था कि अब कृषि में काम करने वाले लोग क्या हो गए थे, कम हो गए थे और किसानों की ज़्यादा मांग बढ़ गई थी, जिससे लोगों को बड़े पैमाने पे क्या हुआ था, रोज़गार मिला था। इस कारण से इसलिए कहा जाता है कि कृषि में यानी ये जो हमारा ये हरित क्रांति हुआ था, हरित क्रांति में बड़े पैमाने पे लोगों को रोज़गार के अवसर प्राप्त हुए थे, जिससे किसानों की आय भी क्या हो गई थी, बढ़ गई थी। लेकिन इसमें अभी हम आगे पढ़ेंगे नकारात्मक प्रभाव में कि इसमें बड़ी मात्रा में क्या हुआ था, रसायनों का उर्वरक हुआ था। तो चलो पढ़ते हैं इसको थोड़ा कि हरित क्रांति के नकारात्मक कौन-कौन से प्रभाव पड़े थे। तो जब हम हरित क्रांति के नकारात्मक प्रभाव की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहला नकारात्मक प्रभाव था कि चावल, बाजरा, मक्का, इन सारे खाद्य पदार्थों की कृषि स्तर में काफ़ी वृद्धि हुई। जैसे मोटे अनाज, दलहन, तिलहन के इन सबको क्या गया था, हरित क्रांति के दायरे से बाहर रखा गया था। इन यानी इन सब जिनका मैंने नाम लिया, मोटे अनाज जैसे दलहन, तिलहन, इन सबको क्या किया गया था, दूर रखा गया था, इनमें कोई भी वृद्धि नहीं हुई थी, ठीक है। इसके अलावा इसका एक और नकारात्मक प्रभाव देखा जाता है, क्षेत्रीय असमानता। हरित क्रांति में बड़े पैमाने पर क्षेत्रीय असमानता हुई थी। जिन राज्यों में कृषि हो सकती थी वहाँ पे तो कृषि की गई, लेकिन इसलिए कहा जाता है कि कुछ राज्यों में तो बड़ी पैमाने पे कृषि हुई, लेकिन अन्य राज्यों को इसका फ़ायदा नहीं मिला, जिसके कारण क्षेत्रीय असमानता बढ़ती गई, ठीक है। और अगला है रसायनों का अत्याधिक उपयोग। मैंने बताया था कि हरित क्रांति में बड़े पैमाने में कीटनाशकों का प्रयोग किया गया और रासायनिक उर्वरकों और रासायनिक खादों का प्रयोग किया गया था, जिससे फसलों पर कीटनाशकों का छिड़काव हुआ और फसलें ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान हुआ, ठीक है, जिसके कारण भूमि मिट्टी का काफ़ी प्रदूषण हुआ था। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि हरित क्रांति के कई सकारात्मक प्रभाव भी पड़े और कई नकारात्मक प्रभाव भी पड़े, जिससे मैंने बताया कि अभी क्षेत्रीय असमानता बढ़ गई थी, इसका कई राज्यों को फ़ायदा हुआ जबकि कई राज्य इसमें वंचित रह गए, यानी इनका कई राज्यों तक इनका फ़ायदा नहीं हुआ, कुछ ही राज्यों तक हरित क्रांति का फ़ायदा हुआ था, जबकि ज़्यादा वो उपयोग करने से, रसायन रसायनों का उपयोग करने से इसके नकारात्मक प्रभाव भी हमें देखने को मिले, ठीक है। अब बात करते हैं कि इसके और कौन-कौन से नकारात्मक प्रभाव पड़े। तो जब हम इसके नकारात्मक प्रभाव की बात करते हैं तो इसमें अगला नकारात्मक प्रभाव आता है पानी के स्तर में गिरावट आई। वो कैसे आई इसको समझते हैं कि देखो, जब भी हम जल आपूर्ति की आवश्यकता वाली बात करते हैं कि देखो खे, खेती में सिंचाई की ज़रूरत तो पड़ती है, ठीक है, तो सिंचाई के लिए इन्होंने ज़मीन से यानी भूजल के पानी का उपयोग किया, जिससे ज़मीन का जो जल स्तर था यानी भूजल स्तर था वो धीरे धीरे कम होता गया। इसके अलावा फसल उत्पादन पर भी इनका बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा था। फसल उत्पादन में वृद्धि सुनिश्चित करने के लिए बार बार एक ही फसल चक्र को अपनाया गया, क्योंकि आप देखो हमें क्या करना चाहिए, खेती करना चाहिए, उसके बाद मिट्टी को कुछ समय के लिए खाली छोड़ देना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। बार बार एक ही चक्र का इस्तेमाल किया गया फसल उगाने के लिए, मिट्टी को खाली नहीं छोड़ा गया, जिससे मिट्टी के पोषक तत्वों में कमी आ गई और मिट्टी की उर्वर जो उर्वरक क्षमता थी वो कम हो गई हैं, और इससे मिट्टी में क्षार ज़्यादा हो गए, रासायनिक मात्रा की जो थी पीएच मान था जो मिट्टी का वो ज़्यादा हो गया और अगले साल उपज में क्या आ गई, गिरावट आ गई, जिसके कारण इस पर काफ़ी नकारात्मक प्रभाव हमें देखने को मिला। तो इसके दो और नकारात्मक प्रभाव थे, जैसे पहले मैंने बताया पानी के स्तर में गिरावट आ गई, जल स्तर जो था वो गिरने लगा, ज़्यादा इस्तेमाल, ज़्यादा सिंचाई के इस्तेमाल से हमने और कोई स्रोत की तरफ ध्यान नहीं दिया, और दूसरा क्या था कि मिट्टी की उर्वरता में कमी आ गई, ठीक है। अगला, जैसे मैंने बताया अभी इसके पॉजिटिव पॉइंट में कि रोजगार को बढ़ावा मिला, उसी के उल्टा नकारात्मक प्रभाव में हम देखें तो बेरोजगारी काफ़ी मात्रा में बढ़ी। अगर हम पंजाब को छोड़ दें तो और पंजाब और हरियाणा को कुछ छोड़कर हरित क्रांति का जो फ़ायदा और कई राज्य को नहीं हुआ। जैसे मैंने बताया था क्षेत्रीय असमानता बढ़ गया था, बाकी राज्य में किसान गरीब होते जा रहे थे, भूमिहीन जितने भी किसान थे जिनके पास अपनी भूमि नहीं थी वहाँ बेरोजगारी काफ़ी मात्रा पे बढ़ गई, ठीक है। इसके अलावा स्वास्थ्य पर भी बुरा प्रभाव पड़ा था। स्वास्थ्य पर कैसे बुरा प्रभाव पड़ा, मैंने बताया था कि इसमें रसायन का ज़्यादा प्रयोग हुआ तो जैव अवर्धन यानी एक स्तर से दूसरे स्तर तक वो रासायनिक इनडायरेक्टली तो हमारे शरीर में पहुंच ही गया, क्योंकि फसलों में उपयोग हुआ, फसलों को हमने खाए और रसायन हमारे शरीर में इनडायरेक्ट तरीके से पहुँच गया, जिससे बड़ी मात्रा में लोग क्या हो गए, बीमार हो गए, ठीक है। इसके अलावा कौन कौन सी बीमारी जो थी उस समय फैल रही थी, कैंसर, गुर्दा फेल होना और शिशु मृत्यु दर बढ़ गया था, ठीक है। ये सारी बीमारियां काफ़ी मात्रा में वहाँ बढ़ती जा रही थी। तो ये थे कुछ इसके नकारात्मक प्रभाव। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।